तो हेलो फ्रेंड्स फिल से हम लोग खेलने जा रहे हैं माइंड क्राफ्ट अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगी इस वीडियो को लाइक एंड बैल आइकन को जरूर दबा दीजेगा तो आप लोग ने मेरे शॉर्ट में पहले से ही देखा होगा कि हम लोग सब्सक्राइब कर दो कि आज की वीडियो में ख्याल से थोड़ी सी लंबी होने वाली है क्योंकि आज हम लोग बनाएंगे अपना एक स्टार्टर हाउस क्योंकि अगर आइरन गोलम भाईया ने देख लिया कि हम लोग अपने विलिजर क्या सो रहे हैं तो हम लोग गए फिर आ बहुत सारी वुड चाहिए तो हम लोग अभी जा रहे हैं वुड काटने और हम लोग अपने साथ एक बैट रख लिया क्योंकि अगर रात हुई हम लोग फिर से विलेज में जाना पड़ेगा बहुत भागम दोड़ी हो जाएगी इसलिए हम लोग पहले हैं अभी हम लोग क मेरे बाइने मुझे से कहा कि तुम याला वर्ल्ड खेल लो याला भी तक मैंने खेला नहीं है लेकिन उसको एक केव से थोड़ा सा मतलब उसमें सोचा की केव को बन कर देशले उसने डर्ट ब्लॉग उठाया तहां मुझको नहीं पता था मैंने उसकी तरह नोटिस नहीं कि तो भी हम लोग के पास छे ओक बसल पसित क्या कहते है अभी तक ही प्लैंक तो नहीं बन पाए अभी हम लोग सलते हैं दूसरा प्रेड काटने मुझको पतने कौन से एपसे फास्ट मुशन भी नहीं हो रहा क्यों कि मैं इतनी वीडियो इतनी लंबी नहीं करना चाहती लेकि अब यहां से तो अपने थोड़ से विलेज से दूर भी जाना पड़ेगा क्योंकि मैं ख्याल से यहां पर इतने ट्रीज नहीं है जितने हम लोग को चाहिए हम लोग को पूरे दो तीन स्टैप से क्योंकि हम लोग का घर मैंने जो डिजाइन सोची हो थोड़ी सी बड़ी है बड़ा घर बनाना चाहता है क्योंकि हम लोग को आगे चलके बहुत एक्स्प्लोरिंग करनी है बहुत सारा समान मिलेगा नया नया हम लोग उसी घर में चैस्ट रखनी है और थोड़ी से वुड़ बच जा तो उस घर में आज ही साथे डेक्रेशन्स भी कर दूं लेकिन मु इसको यह भी पता है कि मैंने यह वाली वीडियो बहुत ही मतलब अरे देर से मतलब बहुत दिनों बात किये तो उसके लिए भी शौरी तो अभी अपना सेकंड पेड़ चड़ला है बता नहीं आप जॉंबी वाद फालतू में क्यों आती रहती है आप लोग साथ ना सुनेते लेकिन बहुत आती है यह समुद्र में भी कोई से जॉंबी होते हैं क्या लेक्स और अरे यार ओसन एक बद जा कर देखना पड़ेग कि मतलब कोई ट्राइडेंट एवा मेरे उपर कोई ट्राइडेंट फेड़ जिस तर पते नहीं कहाता है ट्राइडेंट हाँ वही तर चाहिए अलाग से जैसे जॉंबी रात में आते हैं अभी तक मेरा किसी भी मॉप से सामने नहीं हुआ है और हम लोग शायद थर्ड पार् क्योंकि हम लोग को में ख्याल से मैं एक आप चैलेंज लेना अपने आप भी से चैलने चाहते हूं कि मुझको पार्ट थर्ड में अपना एक पूरा आईरन का आर्मर बना के दिखाना है आप लोग को सबको तो में पास हाँ दो स्टैग हाँ स्टैगी का उसको ट्विंटी प्लैंक्स और एक स्टैग हो गया इस पेड़ को भी काटी लेते हैं तो पते हैं एक तो यार यह को कोई समझाओ ऐसे कौन सा हाथ से करता है पहले बात पेड़ कोई दिकत नहीं माइनक्राफ्ट ऐसा ही है तो हम क्या कर सकते हैं हम तो इसकी पूरा सेटिंग थोड़ी ना ब सब्सक्राइब कोई दिकत नहीं जल्दी हो जाएगा अभी वहां पर मुझको एक लंबा सा पेड़ नहीं चोटा से पेड़ देख रहा है उसको भी काट लेते हैं इसके में वुड है ना अच्छे डर्ट व्लॉक तो मुझको लग रहे हैं जाड़ियां उड़ दे हावा मे लेकिन ऐसा थोड़ी ना हो सकता है फिर से कोई जॉंबी क्या बाद आ रही है कोई बात नहीं आ जाएगा लेकिन अपने पास सौड भी तो नहीं है तो पहले यहां के लीप्स हटानी पड़ेगी क्योंकि यह पूरा पेड़ एक पूरा कवर्ड है इसकी वुड तो अभी श पता है यह आले मोड में पेड़ काटो लेकिन हो जाए तो बगल बगल पत्तियां जादा कटती है और रात होने वाली है पाले हम लोग सो लेते हैं क्योंकि जॉंबी हों ब्याग है को लोग पेड़ काट रहो पीछे से लों लोग मारके चले जाए और फिर अब लोग डिरक कि यार जल्दी हो रात कम से कम एक दिन हम लोग का पूरा कंप्लीट हो चुका है घर बनाने हाले एपिसोड में तो मैंने सामने एक साइट कोल भी देखा था हम लोग को पहले कोल भी लेने पड़े को क्योंकि अपने घर में लोग को टॉर्चेस भी लगानी है वरना महां प वह क्राफ्टिंग टेबल बनाना पढ़ेगा उसके बाद पीकैक्स तो हां अलगी से फोर ब्लैंक्स पढ़े दो उसी से क्राफ्टिंग बना लेते हैं उसे के बाद अपने पार्ष एक ही पिकैक्स बनाएं गया तो मुझको ये विलेजी से मिल गया था सैडल इसलिए मैंने सेडल बनता भी नहीं है जिसे किसी से लोग बहुत सारी क्राफ्टिंग कर सकते हैं साडल बनता नहीं हम लोगों लेना पड़ता है तो अपनी पिकेक्स बन चुकिए अब हम लोगों सारा कॉल माइन करना पड़ेगा इसमें थोड़ा सा टाइम एक तो बहुत लगता है गुसा थी वाकते हैं यहां पर बहुत कॉल है अपने पूरे घ ित नहीं कूल क dobr को दिककती नहीं तो यह क अपन है अपने मैं मुझ को अपने बस सि किति commanders ने आइप तक कौन मिला ओप अभी तक तो तो पॉंट साटी को वे सुए होंगे ऐभी कोई सब्सक्राइद तो हम लोगों के लेवास बढ़ जाते तह इद यहां लेशाए ब्रश अ कोबल स्टोन भी ले लिए तो अभी हम लोग अपना घर बनाएंगे यहां पर ठीक लगेगा पहले हम लोग अपना पूरे घर का बेस बना लेते हैं उसके बाद आप लोग से मिलते हैं थोड़ा से तो आप लोग देखे लिए क्योंकि मैं सही मैं वीडियो लंबी नहीं करना जाती है तो यह होने वाला है तो यहां पर जाड़ी आड़ी भी बहुत है तो उसको साफ करने के लिए जब हम लोग आईरन लेकि आएंगा अगले वाले अपर में डिरेक्ली एक वाटर बकेट घसीट के इसको मार देंगे पूरे जमीन को तो आपना अभी अपना बेस पू हम लोगों को कोई प्रॉब्लम न हो हार्ट क्योंकि अपने पास हाफ ही है अधे थोड़ा सा लंबा हो गया इसको अर्या यहां से भी तो हो सकता है मैं फाल्तों में कर रहे हैं इसको दबाते हैं और फिर से यह मुझको पहले नहीं पता था कि बीच आले बटन को दबाने से है कि अपनी स्पीड थोड़ी से कम हो जाती हम लोग एक ब्लॉक से दूसरे ब्लॉक में गिरते नहीं लेकिन अभी मुझको डाय अभी जस्ट मुझको पता चला कि ऐसा भी होता है चलो अब अपने बेड में देखा हम लोग एक भी हार्ट नहीं गया और इससे हम लोग की ब लेकिन यह च्छत तो पूरी कवर होगी यह तो अभी ऐसी टेंपरेटी लगा लेते हम लोग के पास अभी प्लैंक के कोई कमी नहीं है क्योंकि आगे बहुत सारे पेड़ अगर कमी पड़ भी जाएगी तो हम लोग वहां से काटके ला भी सकते तो अब यह थोड़ा सा एक पहले स्ट्रक्चर टाइप कम लोगों को बना लेना चाहिए तक यह बाद में कोई प्रॉब्लम ना हो तो आप लोग यह कमेंट शेक्शन में जरूर बता देए कि आप लोग को हम लोगों का घर कैसा लगा वैसा भी पूरा बना तो नहीं है थोड़ा सा शाम भी होने वाली है तो इस घर को बनाते बनाते हम लोगे बहुते दिन और रात की मैनट लगी है बहुत दिन हो गयोंग है यह तो बात हम लोग आज घर बनाएंगे अगले वाले वीडियो में स्टाइल्स के हम लोग थोड़ी बहुत डेकुरेशन भी कर दे क्योंकि यहाली वीडियो मुझको पता है बहुत लंबी हो चुकी है अभी तो अपने घर की थोड़ी बहुत च्छातत बनने हैं एक तो पता नहीं है यह गुसा आती लगाओ कहीं और लग कहीं और जाते हैं प्लैंक्स इतने दूर से नहीं लेगा चाथ के बाद यहां पर ग्राव एक और फ्लोर बनेगा सेकेंड फ्लोर जो की उसके बगल से घर के स्टेर्स जाएंगी और स्टेर्स इसे से बन जाती है कोई दिक्त नहीं और वाले होर्स ने मुझको बहुत कुछ दे दिया था इन बैटरी में उसकी अपनी कि यह देखे बाब उधर के इदर लग जा रहे हैं तो इती कुस्सारी ना और अपने घर की बस यह बिंडों हम लोग जब सेंड लाएंगे तब यह फिर से खोल के तोड़ ताड़ के फिर से यहां पर ग्लास लगातेंगे तो और बढ़ी हाएंगा क्योंकि टॉर से इती ब और बारिश में और अलड़ी मॉब स्पॉन हो जाते चाहे रात हो या ना हो इसलिए मिख्याल से हम लोग को अपनी दिवाल कवर कर लेनी चाहिए तो में पास कुछ इत्ता समाने हैं पहले हम लोग टॉर्स बना लेते हैं स्टिक्स तो अपने पास हाँ चलो पहले स्टिक्स बना लेते हैं अभी 12 ठीक रहेंगे क्योंकि इत्ते से काम हो जाना चाहिए पूरी टॉर्श बन जानी चाहिए कि देखते हैं कि इत्ती मिलती हम लोग को हम लोग को 48 मिल चुकि बहुत अच्छा है तो पहले हम लोग को साइड साइड में अभी प्लैंक्स लगाने के बाए टॉस लगा देंगे क्योंकि अभी तो ब्राइटनेस है तो यह पाग बढ़ी है पहले मुझको यह नहीं पता था कि यह बीच अले बटन से स्लो में यह बैड जाता है फिर गिरते नहीं एक ब्लॉक से नीचे तो अभी अपना पूरा गर बन चुका है मैंने टॉर्श भी लगा दी है एकी विंडो जोड़ दी क्योंकि मेंक्याल से रात होने वाई लिए और आप लोग सामने का से विव देख पा रहे होंगे वो राउंड राउंड सा किता बढ़ियां लग रहा है यह बादल बहुती ज्यादा करीब आ चुके हैं और यहां मैंने भी गेट के लिए थोड़े से वुट छोड़ दी क्योंकि यहां पर हम लो है तोऊप इतन हो यहां पे लगाएंगे डोगने बनाया यह में एभी तो हम लोग अब को अपना निकालते हैं स्टेर्स और यहां पे साइड्साइड के लगाना शुरू करते हैं कि पहला तक हम लोग को यहां पे लगानं पड़ेगी फिर यहां पर एक बुड लगाना पड़ेगा यह गलत लगे एक और पीछे के साइड भी बुड लगेगा शैद यह इसके उपर एक स्टेर लगेगी यह साथ में तो हो ही जाना चाहिए क्योंकि मैंने गंगिन गान के बनाई है कि यहां पर भी एक ओ लॉक लगेगा ओव्मिसके बगल बगल में फैंस बना देंगे तो और बढ़ने लगे अभी अपनी स्टेर्श तो बन आप अब अपनी स्टेर्स तो बन चुकी है लेकिन अभी उपर का फ्लोर बनाना बाकी है जो कि हम लोग अभी शुरू करते हैं कि यहां पर तीन ब्लॉक्स क्योंकि यह से गेट होगा तो अभी अपना पूरा फ्रोर तो नहीं बना है थोड़ा सा यह जो लॉक का डिजाइन था वो हम लोग ने अभी कंप्लीट कर लिया है तो यहां पर थोड़ी से हम लोग डिजाइन रखने का सोच रहें कि आधी अलग बूड आधी अलग बूड यह अच्छा भी लगेगा चाहिए यह कूट कूट के मेरे हार्ट्स बहुत कम होगा अब में पास कुछ खाने के लिए भी नहीं तो अभी अपना घर बन चुका है अ किये अभी तो यह घर थोड़ा सा नॉर्मली रग लोगा महां पर अलग वूड भी दीख रही है उसको भी कवर करना है और यह बैड अलगी मिट्टी में घुसा जा रहा है और सीडियों के पास फैंस भी लगानी अगर आप लोगो वीडियो अच्छी लगे इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब लाइक को जरूर दवा जिए तब तक लिए बाए बाए